Usha sharma kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ सत्यनारायण भगवान का प्रसाद। देखिए बहुत ही सिंपल और आसान है। फ्रेंड्स, पूर्णिमा की कथा के लिए जो हम चरणामृत बनाते हैं और भी पूजा पाठ में चरणामृत बनाते हैं, तो इसके लिए मैंने ये दही लिया है और दही फेंटा हुआ दही है और ये कच दूध लिया है मैंने कच्चा, और इसमें गंगा जल डालेंगे क्योंकि हम पंचामृत बनाते हैं, तो ये गंगा जल डाल दिए इसी कटोरी से और चीनी डाल दी है इसमें। तो दही हो गया, दूध हो गया, चीनी हो गया, गंगा जल हो गया और इसमें और ये हो गया तुलसी के पत्ते। ये हमारा पंचामृत तैयार है। तो ये हमारा एक तो पंचामृत तैयार हो गया। अब हम बनाते हैं आटे का प्रसाद, जिसके लिए हम अब गैस की तरफ चलते हैं। और सत्यनारायण की पूजा में हम रखते हैं फल। फल में केले ज़रूर रखने हैं। मीठे में आप कोई भी मीठा रख सकते हैं। यहाँ कढ़ाई रख ली है मैंने भारी तले की, थोड़ा सा हम घी डाल देंगे देसी। ये आटा डाल लिया मैंने इसमें और इसको हम मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। और जितनी आपको ज़रूरत है उतना आप प्रसाद बना लीजिए। अगर घी नहीं होता है तो ज़रूरी नहीं है, तो सूखा आटा भी भूनकर प्रसाद बना सकते हैं, भगवान उससे भी खुश हो जाते हैं। लेकिन घी डाल के अगर बनाते हैं तो थोड़ा टेस्ट खाने में अच्छा आता है। और इसमें अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट डाल लीजिए, हो नहीं हो तो कोई बात नहीं, सिर्फ आटे का प्रसाद ही भुना हुआ और इसमें मीठा मिलाकर भगवान को चढ़ा दीजिए। जब मेरे पास टाइम होता है, फुर्सत होती है, तो मैं इसी तरह से प्रसाद बना करके और सत्यनारायण की पूजा करती हूँ पूर्णिमा के दिन। और कभी नहीं भी हो पाता, ऐसा भी हो जाता है, तो किसी भी दिन हम भगवान की पूजा प्रसाद बना करके कर सकते हैं। अगर ये प्रसाद ना बना बना पाओ कभी इमरजेंसी में, तो कोई भी मीठा, गुड़, चीनी, शक्कर कुछ भी ले करके कटोरी में भगवान को चढ़ा दे, वही काफ़ी है। लेकिन ये वीडियो मैं इसलिए डाल रही हूँ कि ये प्रसाद कैसे बनता है आटे का, और भगवान को लगाया हुआ प्रसाद में स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है।
कभी-कभी समय की कमी के कारण घर में कुछ मिठाई रखी होती है या कुछ गुड़ रखा होता है, शक्कर रखी होती है, लड्डू रखे होते हैं, तो फिर हम उसका भी भोग लगा देते हैं। ये आटा हमारा भुन गया है, बस कढ़ाई से निकाल कर हम प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि इसमें मीठा बूरा बाद में मिलाया जाता है, कढ़ाई में कुछ नहीं डालना है। अब इसको हम बंद कर देते हैं। ये आटा भुन गया है और इसमें हम बूरा मिला के डाल देंगे और इसको भी मिक्स कर देंगे। मीठा अपनी पसंद के अनुसार डालिएगा इसमें। और ये मैं हर पूर्णिमा के दिन करती हूँ, किसी भी टाइम जब टाइम मिले तब कर लो। अगर नहीं बना पाती तो मैं कोई भी लड्डू, गुड़, चीनी, कोई भी मीठा घर में रखा होता है वही भगवान को चढ़ा देते हैं। और जब पूरा टाइम होता है तो फिर यही प्रसाद हम बनाते हैं। और परिवार के साथ जब हम पूजा करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाते हैं और सबको बांटा जाता है और केले का फल इसमें ज़रूर रखा जाता है। अब इसमें तुलसा ऐड कर देंगे। ये हमारा प्रसाद तैयार है। असली प्रसाद सत्यनारायण का ये है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। ये हमारे प्रसाद की थाली रेडी है और अब मैं करती हूँ पूजा, उसकी वीडियो अलग से मिलेगी आपको। और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और सत्यनारायण भगवान सबकी मनोकामना पूरी करें और सब खुश रहें, अच्छे अच्छे व्यूज़ आए, चैनल सबके आगे बढ़े। बोलो श्री सत्यनारायण भगवान की जय।